हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको ओल्ड मैन एंड गन ये एक ट्रू स्टोरी एक्स्प्रेंड करने वाला हूँ ये 2018 की हॉलिवूड मुवी है ये मुवी बेस्ट है फोरेस्ट अकर पर ये एक चोर था और इसने पुरे लाइफ में सिर्फ चोरी ही की थी ये 18 बार जेल से फरार हो चुका था ये बहुत इंट्रेस्टिंग स्टोरी है तो चलिए इसे एक्स्प्रेंग करना स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमें एक ओल्ड मैन बैंग में आतवा दिखता है वहाँ जो काउंटर वाली होती है उसे काउंटर में जो सब पैसे होते हैं ये सब उसे दे देती है इसके बाद शांदी से उस बैंक से चला जाता है कार में बैटता है और वहाँ से फरार हो जाता है यही फोरेस्ट गर है इसने अभी-भी चोरी की है इसके बाद हेड़फोन्स होते है उसे अब पुलिस क्या क्या कर रही है यह सब सुनाई देता है पुलिस का रेडियो पुरा इसे यहां सुनाई देता है पुलिस को जिस गाड़ी पर शोगता है वो गाड़ी भी यह चेंज कर लेता है अलग गाड़ी में चलने लग जाता है आगे चलकर इसे पता चलता है, कि जिस कार में वो है, इसके वारे में पुलिस को पता चल चुका है ये फिर जब highway से जा रहा होता है, तो वहां उसे एक और रहोट साइड पर उसकी गाड़ी खराब हो ही है ये उसे दिखता है, वो फिर ये गाड़ी रोक लेता है पुलिस अगर गाड़ी को fine करेगी तो वो चलती गाड़ी को fine करेगी यहां रुका हुआ है तो इस पर कोई शक नहीं करेगा इसलिए यह रुकता है इस ओरत के पास आकर कहता है यह क्या तुम्हें कुछ help चाहिए यह कहती है कि मेरा engine खराब हो चुका है इस ओरत का नाम Jewel होता है Forest Jewel से पुछता है कि कहा तुम जा रही थी यह कही थी है कि मुझे पता नहीं सिर्फ में निकल पड़ी थी Jewel कहती है कि यह मेरी चोरी के गाड़ी थी Forest देकर surprise हो जाता है पर यह हसने लग जाती है यह जोक कर रही होती है Forest एक्चुल में चोर है तो इसे बहुत ही अमुजिंग लगता है Forest जब इसका नाम जानता है तो उसे कहता है कि यह नाम तो में बहुत ही सूट करता है इसके बाद यह एक रेस्टोरन में आयो होए हमें दिखते है Jewel उसके बारे में और भी बाते कहती है उसके पास एक बड़ा साहूस है जिसमें उसके पास थ्री होसेस है Forest कहता है कि मेरी इच्छा है कि कभी मुझे भी होस राइट करने है Forest ने Jewel को कहा होता है कि वो सेल्समैन है तो Jewel से बुछती है कि किस चीज़ का हो सेल्समैन है Forest इसका अच्छे से अंसर ने देबाता वो कहता है वो सेल्स के बारे में कुछ भी पता नहीं है वो बोलता है कि अगर मैंने सब को सचता तुम्हें बता दिया तो तुम फिर से मुझे नहीं मिलोगी Jewel कहती है कि तुम्हें लगता है कि मैं तुमसे फिर से मिलोंगी यह फिर सोचती है और उसका नंबर एक कार्ड पर लिखकर उसे दे देती है Forest भी पेन लेता है और वो रॉबरी करता है यसा वो कार्ड बोर पर लिख देता है Jewel पर इस पर बिलियु नहीं होता वो कहती है कि अगर तुम सच मुच में यह सब काम करें होगे तो मुझे प्रूफ करकर दिखाओ Forest कहता है मैं प्रूफ तो कर सकता हूँ पर मुझे करना नहीं है Jewel को बिली हो जाता है कि यह जो सब कह रहा है यह सब जोट कह रहा है वो उसे बुछती है कि क्यों नहीं तुम प्रूफ कर सकते यह कहता है कि यहा इस रेस्टोर में कुछ प्रूफ करना यह मेरा स्टाइल नहीं है यह फिर कहता है कि जेस जगह मुझे रॉबरी करने होती है वहां 3-4 दिन पहले में जाकर आता हूँ मुझे किस औरत से या आदमी से पैसे लेने है इसका मैं पूरा स्टडी करता हूँ इसके बाद 3-4 दिन मैं उस पर नज़र रखता हूँ और फिर जब मुझे लगता है कि आप राइट मुमेंट है तब मैं आंदर जाता हूँ और सब पैसे लेकर आता हूँ वहाँ जनरेल लड़की ही होती है मैं उसे कहता हूँ कि बहुत ही शांत रहो मैं नहीं चाहता हूँ कि तुम हर्ट हो जाओ फिर मैं उसे पैसे कहता हूँ यह मैं तुम्हें पसंद करने लगा हूँ मैं तुम्हारे पैर में भी बढ़ सकता हूँ मैं उसे flood करता हूँ और वो भी जारा comfortable होती है और सब पैसे मुझे दे देती है इसके बाद वहाँ से निकल जाता हूँ चुब वो इस पर थोड़ा भी believe नहीं करती forest भी कहता है यह मैं मज़ा की कर रहा था इसके बाद हमें direct to John Hunt दिखाया जाता है यह जो time period चल रहा है 1981 का चल रहा है यहाँ और एक robbery forest नहीं की है जो robbery हुई थी उसके वो सब details ले लिते और यह फिर से station पर आ जाते है आज John का 40th पड़े होता है तो उसके सब colleagues इसको celebrate करते है यह जब सुबा गर आता है तब हमें इसकी family दीखती है इसके एक wife होती है उसके दो बच्चे होते है इसका बच्चे यह सुबा आज मनाने वाले होते है इसके लिए अच्छे सा गेक वेगरा उनने लाय होता है यह एक अच्छे सी happy family होती है नेक्स दिन अपने बच्चों को लेकर hunt एक bank में आता है उसके बच्चों का ही bank में कुछ काम होता है इसलों उनको लेकर आय होता है अब हमें दिखता है कि forest दो और बुड़े लोगों के साथ है यह जो थी यह पूरी team थी नहीं कि यह दो बुड़े लोग और forest यह दिनों मिलकर यह bank लुटते थे forest के जो friends थे कुछ बड़ा करना हो तो उसे help करते थे वरना वो information वेगरा निकाल दे थे अब मैं दिखता है कि hunt जिस bank में आया हुआ है वह forest टकर आया है forest फिर अंदर जाता है manager से वो बात करता है manager को वो गन दिखाता है manager को कहता है कि तुम्हें अब बहुत ही शान्त रहना है उसे एक bag देता है और उस bag में सब पैसे उसे रखने के लिए कहता है hunt bank में होता है पर टकर को manager सब पैसे निकाल कर शान्ती से दे देता है किसी को कुछ पता भी नहीं चलता जब टकर बहार आता है और निकल जाता है तो manager डोर बन कर लेता है अब hunt को पता चलता है कि यहां robbery हुई है सब police officers विकरा सब वहाँ आते है और hunt का बहुत ही मजाक उड़ाया जाता है वो ही था पर वो robbery को spot नहीं कर बाया रात में hunt अपने wife के साथ news देख रहा होता है निउस पर इस robbery का मैं में घूज भी नहीं होता याने कि लोगों को इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता hunt की wife उसे motivate करती है और कहीती है कि तुम उसे पकड़ लोगे तुमें इससे फरक पड़ता है और एक ना एक दिन तुम इससे पकड़ी लोगे अब हमें इसके बाद जोल और forest मिल रहे है यह दिखता है यह उनके पहली official date होती है जोल उसे पुछती है कि तुमारे sales का business किसा चल रहा है यह कहता है कि मैं region का top 5 salesman हूँ जोल बोलती है कि मैं तुमारे एक भी word पर believe नहीं करती है जब पहली बार मिले थे तो Tucker के ear में headphones थे यह बुछती है तुमारे hearing aid कहा है Tucker pretend करता है कि उसे कुछ सुनाय नहीं दे रहा यह दोनों फिर हसने लग जाते है Detective Hunt अब investigation स्टार्ट कर देता है थोड़ी सी files निकालता है similar जो robberies होती है इनको track करता है एक ऐसी case उसे मिल जाती है और वहाँ का जो sheriff पता है उसे वो call करकर जब इस बारे में बोलता है तो sheriff कहता है कि मेरे wife की एक friend थी उसने में यहीं पता है था कि इसी type की एक robberies होई थी अब यहां Hunt को पता चलता है कि Forest ने इस तरह की बहुत सारे robberies की है यह अब इसके पीछे लग जाता है बहुत सारे files वगर निकालता है इसे फिर पता चलता है कि पूरे दो साल में इसने 93 robberies की है Hunt हाथ दोकर अब Forest की बीछे लगा हुआ है हमें Forest और एक bank में आया हुआ दिखता है वह एक लेड़की होती है जिसको जाकर कहता है कि सब पैसे अब मुझे दे दो उसे कुछ भी आवाज करने के लिए ना कहरा होता है यह वैसे देते देते रोने लग जाती है Forest कहता है कि please रो मत क्यों तुम रो रही हो यह लटकी कहती है कि आज मेरा पहला दिन है फोरेस्ट कहता है कि हर एक चीज़ का पहला दिन तो होना ही चाहिए वो एक अच्छा जॉब करी है यह कहकर उसे वहाँ से चला जाता है हमें देखता है कि बहुत सारी इन्वेस्टिकेशन हंड करता है चाहिए रॉबरी हुई होती है तो उन लोगों से वो मिलता है यह सब लोग कहती है कि फोरेस्ट जो था वही जेंडलमेन था वो बहुत ही पोलेट था और बहुत ही अच्छा आदमी था जो अभी अभी बैंक के लेडी थी उसे कहती है कि वो बहुत ही मुझे खुश लग रहा था अब मैं दिखता है कि जोल के घर पर फोरेस्ट आया हुआ है जोल के बहुत ही बड़ी लैंड होती है और वहाँ बड़ा सा घर होता है अपनी पूरी लैंड जोल उसे दिखाती है उसके होरेस्ट वगरा भी दिखाती है फोरेस्ट उससे पुशता है कि क्या ये पूरी तुम्हारी लैंड है ये गहती है कि मेरी ही है पर ये आप बैंक के पास है अगर जूल ने ये लाइन सेल कर दी तो उसे इसके बहुत सारे पैसे मिल सकते है चो करजा उस पर बैंक का है ये भी चुकता हो सकता है इसके जो बच्चे है ये उसे यही कहते रहते है जूल ये मानने नहीं वाली होती है उसे यहां रहना अच्छा लगता है ये बोलती है ये फुरन के बच्चों को मैं कहिते हूँ कि वो यहाँ आकर रहे हैं हो मुझे हिल्प कर सकते है जुल फिर feels से जाझ करते हैं कि क्या तुमने कभी शादी की हैł forreast कहता है मैं जब यंक था तक मैंने शादी की थी उसके बच्चों के बारे मैं जब बशुक्चती है forest कहता है वो उसमें एक pattern create कर रहा होता है अब फिर से forest robbery करने वाला है ये दिखता है एक बड़ी से bank होती है जिसमें वो अब robbery करने वाला होता है उसके जो सब friends होते है इस पर नज़र रख रहे होते है अब forest और उसके दो friends ये मिलकर अब सिर्फ bank ही नहीं लोटने वाले होते है तो उसमें एक जो vault होता है उसमें बहुत सारा सोना वेकरा होता है ये सब वो लोटने वाले होते है इन सब को doubt हो रहा होता है कि क्या है ये सचमुश में ये कर पाएंगे forest कहता है कि हाँ ये मैं कर सकता हूँ उसमें से एक friend कहता है कि last time हम success नहीं होगे थे forest कहता है कि अब मुझे experience आगया है अब मुझे पता है कि मुझे क्या करना है रात में forest जो अगो call कर रहा है अभी वो कैसी है क्या कर रही है इस सब उससे पूछता है ये जल्दी एक दूसरे से मिलने वाले होते है रात में forest जब अपने room में होता है तो देखता है कि hunt की interview चल रही है ये interview जए ये robbery के बारे में ही है forest इसमें बहुत interested हो जाता है अब हमें directly robbery हो चुकी है ये दिखाई देता है इस बैंक की जो manager थी इसे बात कर रहा होता है ये robbery ज़रा unsuccessful हो चुकी है बहुत सारे पैसे वही पड़े होए होते है इस बैंक का जो गार था ये forest तो उसके friend की बीचे भागा था इसने दो गोलिया चलाई थी हमें दिखता है कि forest के friend को ये गोली लग गई होती है forest का friend कहता है कि हमने एक पुरा काम करी लिया था थोड़े से के लिए गड़बड हो गई forest बोलता है कि हमने वैसे भी अच्छे से किया है उसके डिक्के में बहुत सारे पैसे और गोल्ड भी हमें दिखता है अब next in में हम दिखते है कि हंड ने forest के about बहुत ज़री information निकल वाली है वो एक बहुत ही अच्छा काम करा है और अब bureau को ये पता चल चुका है यानि कि FBI भी a forest को ढूणना चाती है कि हंड के पास आती है और खेती है कि तुमने जो सब काम किया है ये सब की details मुझे देदो हम अच्छे से इसे ढूण सकते है हंड को ये अच्छा नहीं लगता हंड कहता है कि मैंने उसे almost ढूणनी लिया है और last में तुम उसे बस्ट करोगे ये उसे अच्छा नहीं लगता पर हमें पता है कि जैसे ये FBI है तो FBI से कोई ना नहीं कह सकता ये case FBI के पास आ जाती है हंड के बच्चों को जब पता चलता है कि हंड से case अब चली गई है तो उसके बच्चे उसे समझाने के लिए कहते है कि जो FBI के लोग है ये भी यही चाहते है कि forest पकड़ा जाए तो इसमें कुछ गलत नहीं है Nixon में हन पूली स्टेशन पे होता है उसके mail में उसे एक फोटो मिलता है ये forest टकर का फोटो होता है forest इसके साथ खेल खेलना चाता है तो उसका ये यंग फोटो उसने उसे भीज़ दिया होता है Nixon में हमें forest जूल के पास आया हुआ दिखता है जूल हॉसराइट कर रहे होती है तो उससे पुछती ही कि अगर तुमें करना है तो तुम कर सकते हो forest होट से थोटा सा डरता है ये कहता है कि next time मैं करने वाल हूँ ये उसके मरने के पहले जो सब चीज़े करनी है इसके list पर होता है जूल और forest अब बात कर रहे होते हैं जूल फिर इसे खहे दी कि मेरे पच्चे और मेरे पती था मेरे जो family थी ये perfect थी और at least मुझे perfect लगती थी मुझे लगा था कि मैं बहुत ही खुश हूँ पर जो time था ये आखे चलता गया और मुझे लगता गया कि मुझे जो सब चीज़े करनी थी ये सब रह गई है मेरे पती की जब death हो गई तब मुझे लगा कि मुझे जो सब चीज़े करनी है वो अब मुझे करना स्टार्ट कर देना चाहिए हर बार जब मैं door close कर दी थी तब मुझे लगता था कि मेरे life के door close हो रहे है इसलिए अब मैं सही से जीना चाहती हूँ forest कहता है कि कभी भी मुझे लगता है कि door close हो गया है तो window को मैं तोड़ देता हूँ और वहाँ से भाहर निकल जाता हो और जिस तरह से लाइफ जीता है इस बारे में वो केह रहा होता है Forrest कहता है कि 10 साल का Forrest अगर मुझे देखेगा और वो जब प्राउट होगा तो भी मुझे लगता है कि मैं साइट रेक पर हूँ जूल कहती है कि क्या वो तुम पर प्राउट है कहता है कि दिन बाद दिन वो क्लोज आता जा रहा है Forrest अपने काम से बहुत ही खुश होता है उसे कभी भी कोई भी गम नहीं होता अब नेक्सिन में हम देखते है कि Forrest बैंक में आया हुआ है पर इस बार ये बैंक को लूटने नहीं वाला होता जूल पर जो भी सब कर्जा है यह वो पे करने वाला है ये बैंक की मैनेजर गही थी कि दुमें कर सकते हो पर इसके जूल की साइन लगने वाली है Forrest कहते है कि विदाउट साइन क्या यह हो सकता है ये इसे मना कर देती है ये उसे अलग-अलग फैशन पुष्टा है पर इसका कोई भी वे नहीं होता कि जूल को पता ना चल सके इसके बाद हम देखते हैं कि हंट एक घर पर आया हुआ है Forrest ने अपनी फोटो जी पेजी थी तो इसकी फैमिली ट्रैक करते करते जब हम 15 साल के थे तब Forrest जेल से बाहर आने वाला था मेरी मदर को लगा कि हो मिलने के लिए आ सकता है तो इसलिए सच सच सब कुछ मुझे उसने बता दिया था Forrest को बेटी को Forrest से कुछ भी लेना देना नहीं चाहिए होता वो कहती है कि अगर वो पकड़ा भी गया तो मैं उसकी as a relative उसे लेने नहीं आने वाली हन कहता है कि तुमें कोई भी जरूत नहीं पड़ेगी इसके बाद हम देखते है कि Forrest और जोल एक जगा पर शॉपिंग करने के लिए आये होई होते है Forrest जोल के लिए एक बैंगल ले रहा होता है यह बैंगल जब वो देखते हैं तो जोल को एक बहुत ही पसना आता है Forrest इस टोर के बारे में सब को जान रहा होता है जब राइट मुमेंट आता है तो जोल को बाहर लेकर आता है यह जो बैंगल है यह इसने चोरी किया है जो लिस पर हसने लग जाती है और इसे गलत लगता है यह फिर वापस आती है और Forrest को उसके लिए बाय करने के लिए दिया नेक सिन्व हम देखते है कि Hunt अब Forrest के लॉयर के पास आ चुका है Forrest जब जब ज़रा यंग था तब उसे इस लॉयर ने रिप्रिजेंट किया था इस लॉयर को Forrest के बारे में बात करना बहुत ही अच्छा लगता है इसे लगता है कि Forrest बहुत ही इंट्रेस्टिंग आत्मी है वो जब से 13 साल का था तब से वो चोरी कर रहा है इसके बाद 18 जेल तोड़ कर ये निकल चुका है एक बार तो वो आइलन्ड में था उसने एक छोटी सी बोड बनाई थी और उस बोड पर वो बहाँ से भाग गया था ये लॉयर कहता है कि उसके लाइफ के बहाँ जारे स्टोरिज उसने मुझे बताई है ये जो उसने सब रॉबरीज वगरा सब कुछ की है तो इसमें उसने कभी भी गन नहीं चलाई उसके पास गन दो थी पर कभी उसने चलाई नहीं है आज तक किसी को भी उसने हट नहीं किया है लॉयर कहता है कि जब मैं उससे बात कर रहा था तो मुझे लगा कि वो अपने काम से बहुत ही प्यार करता है मैंने उससे बूचा कि अगर तुम्हें रोजी रोटी नहीं कमानी है तो तुम कुछ अलग काम कर सकते हो फोरेश ने मुझे कहा कि मुझे सिर्व जिनने के लिए काम नहीं करना मुझे सच मुच में ये जो लाइफ है, ये अच्छी तरीके से जिनी है वो जब चोरी करता है, तब उसे अलाइव महसुस होता है हंट अपने घर अपनी वाइफ के पास आता है तो वो कहता है कि मैंने उसे अब ढून लिया है वो क्या है किस तरह का आदमी है ये मुझे पता चल चुका है इसकी वाइफ कहती है तुम उसे जरूर ढूंड लोंगे आज हन का जरा मोड अच्छा होता है वो अपने वाइफ को लेकर कही डिनर के लिए बाहर जाना चाता है वो फिर जो में एक रेस्टॉर्ण में आचाते है यहीं में दिखता है कि वहाँ फॉरस्ट भी आ चुका है जब हन टॉयलेट किल जाता है तो फॉरस्ट उसकी पीछी बीचा जाता है वो कहता है एक। मैं तो तुम्य पेचानता हूँ यह तुम सही कर रहे हो अगर तुम जो कर रहे हो उसके बारे में तुमें क्ल्यू भी नहीं होगा तब ही लगता है कि तुम बहुत ही confident हो हंट को मौलब होता है कि यह forest है यह से कहता है कि मुझे पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ और उसका नाम भी हो लेता है Forrest सिर्फ वहाँ से चला जाता है और Hunt उसका पीछा नहीं करता उसे सिर्फ उसके बारे में information निकलवानी थी Forrest जो है किसी को hurt नहीं कहता तो उसे इससे ज़्यादा कुछ problem नहीं है इस case को अब वो छोड़ कर आगे अपने life में बढ़ सकता है जूल और Forrest जब घर आ रहे होते हैं तो Forrest कुछ रहने के लिए बाहर निकलता है जूल उसकी गाड़ी में एक गन देखती है उसे आप थोड़ा-थोड़ा भिली होने लग जाता है कि जो Forrest कह रहा था ये सही कह रहा था वो सचमुच में रोबर हो सकता है जूल जब घर पर आती है तो एकसेप्ट करने के लिए रेडी नहीं होती उसे आप Forrest से पैर हो चुका होता है Forrest ने उसे घर पर छोड़ दिया होता है जूल अंदर चले जाती है पर थोड़ी देर बाद वापस आकर Forrest फेस से उसकी डोर पर खटकटाता है ये दोनों एक दूसरे को किस करते है उसके पास Forrest वहाँ से चला जाता है इसके बाद हम देखते हैं कि एक राद अपने Friend को मिलने के लिए Forrest आता है तब ही उसकी Friend के पास बहुत सारे पुलिस आया हुए होते है ये सब अब Forrest को अरेस्ट करने के लिए आ होते है Forrest अपनी गाड़ी में बैठता है वहाँ से जल्दी से चला जाता है पुलिस इसका पीछा है कर रही होती है उनसे वो पीछा छोड़वा कर निकल पहुचता है पुलिस आप जूल को भी ट्रैक कर लेते हैं उसके घर पर आने वाले होते है तो इसलिए Forrest अब अपने आपको पकड़वा लेता है हन को जब ये न्यूज मिलती है तो आप Forrest से मिलने के लिए आता है Forrest एक रॉबरी पर उसके लिए एक नोट छोड़ कर गया था ये नोट वो उसे वापस कर देता है इसके बाद हम देखते हैं कि Forrest जेल में है और उसे मिलने के लिए जूल आई हुई है जूल उसे कहती है कि वो बहुत सारे questions मुझे पूछ रहे थे वो मुझे से पूछ रहे थे कि क्या मैं तुमें जानती हूँ मैंने उनसे अपको सना ही कहा था Forrest फिर उसे एक कागद देता है इस पर सब डेट से करा लिखे होती है और description होता है जिस जीस जेल से वो छोटकर बहार निकला था इस सब के नाम उस पर लिखे होती है इस पर और एक नंबर बना होता है तो जूल से बुछती है कि ये क्या है ये क्यों blank है Forrest कहता है कि best में last के लिए बचा कर रखना चाहता हूं यानि कि ये जेल भी वो तोड़कर जा सकता है जूल से कहती है कि इस बार ऐसा मत करो इस बार तुम यही रहो किस-किस तरह से वो फरार हुआ था ये ऐसा वो में दिखता है एक बार वो खेड़के से बाहर निकल गया था एक बार जब वो जेल में था तो जो गाड़ी हाती है सामान मेगरा पहुचाने के लिए इसे गाड़ी में बेट कर निकल गया था जेल के बड़ी भिंतों से एक बार रोब डाल कर वहाँ से चला गया था एक बार गार्ड को ही उसने बान दिया था और वहाँ से भाग गया था एक बार टनल बना कर एक बार लॉंड्री में और एक बार बोट से इस तरह से अलग-अलग तरीके से वो जेल से निकल जाता था अब हमें दिखता है कि Forrest की जो सजा है वो अब खतम हो चुकी है उसे लेने के लिए Jool आती है Jool उसे अपने घर पर लेकर आती है उसे कहती है कि जितनी भी टाइम तोग तुम्हें यहां रहना है तुम्हें यहां रहने में कोई भी प्रॉलम नहीं है फोरेस्ट जूल के घर में एक साइन देखता है जिसने एक घर बनवाया है यह उसकी साइन होती है जिस तरह से आर्टिस्ट अपनी लेगसी छोड़ कर गया है उसी तरह से फोरेस्ट भी अपनी लेगसी छोड़ कर जा सकता है वो जो काम करता है यह उसे पसंद आता है जूल के साथ वो एक अच्छी लाइफस्टाइल जी सकता है जूल और वो मूविस में जाते है जूल के फार्म में वो चलते है जूल के साथ एक अच्छी से लाइफस्टाइल वो जी सकता है पर यह उसे नहीं करना एक दिन जुन से कहता है जल्दी में वापस आ जाओंगा और फिर बाहर निकल जाता है वो फिर हंड को कॉल लगता है हंड उसे भुशता है कि क्या सब कुछ ठीक है Forrest कहता है कि अब सब कुछ ठीक हो जाएगा उसी दिन Forrest चार रॉबरिस करता है इसके बाद वो पकड़ा गया था जिस बुलिस ने उसे पकड़ा था तो उनसे जब पूछा गया तो Forrest के साथा तो उन्होंने बताया था कि जब वो पकड़ा गया था तो उसके फेस बस स्माइल थी यानि कि जब वो पकड़ा गया था तो बहुत ही खुश था क्योंकि अभी-अभी उसने successful robberies की थी अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like और comment ज़रूर कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज इस channel के subscribe कर दीजे और bell notification icon दाने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमूरी के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया